नमस्कार, मैं हूं अंकिता सिंह और आप देख रहे हैं सिटी बिग न्यूज। नगर निगम चुनाव घोषित होने के बाद से ही अभी तक अनेकों प्रत्याशियों ने कांग्रेस की तरफ से अपनी दावेदारी पेश की थी, लेकिन पार्टी के चुनाव चिन्ह पर न लड़ने के फैसले की वजह से सभी की नजरें जिंदल हाउस पर जा टिकी हैं। अब देखना यह है कि आखिर जिंदल हाउस किस पर होगा मेहरबान, किसकी चमकेगी किस्मत और कौन होगा जिंदल हाउस की तरफ से मेयर पद का उम्मीदवार। इन सवालों को लेकर जितना आप और हम परेशान हैं, उतना ही परेशान है जिंदल हाउस। और उनकी इस परेशानी का कारण है मेयर पद के हर प्रत्याशी का उनसे निजी जुड़ाव। जिंदल हाउस अपनी तरफ से किसी उम्मीदवार को नाराज नहीं करना चाहता, जिसकी वजह से वह फूक फूक कर कदम रखने को मजबूर है। तो चलिए आइए सिटी बिग न्यूज पर आपको दिखाते हैं उन धुरंधरों के चेहरे जिन्होंने जिंदल हाउस में अपनी अर्जी लगाई है। शहर की मेयर रह चुकी शकुंतला राजलीवाला, अग्रवाल समाज में खासी पहचान रखने वाले अग्रसेन भवन के प्रधान अंजनी कुमार खारिया वाले, नगर परिषद के पूर्व प्रधान रह चुके अरविंद खरिंटा, समाज सेवी की छवि रखने वाले राहुल तायल, पूर्व प्रधान नगर परिषद व समाज सेवी बिहारी लाल राणा, हिसार नगर निगम के पूर्व deputy mayor DN Saini, Bir Singh Khayalia जो कि विजिलेंस मॉनिटरिंग कमेटी के चेयरमैन रह चुके हैं, युवा कांग्रेस नेता के रूप में उभरे प्रदीप कोहली, हमेशा जिंदल हाउस के करीब देखे जाने वाले अश्विनी शर्मा, पूर्व मंत्री हरि सिंह सैनी की पुत्र वधू रेखा सैनी, सेक्टर 16-17 पीडब्ल्यूडी एसोसिएशन के प्रधान जितेंद्र शोराण।
अब देखना यह है कि जिंदल हाउस किसके सिर पर अपना हाथ रखता है और कौन बनता है nagar nigam hisar के लिए कांग्रेस की तरफ से मेयर पद का उम्मीदवार।
अपने आसपास के सभी ऑनलाइन अपडेट्स के लिए देखते रहिए सिटी बिग न्यूज। नमस्कार।